हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EXAM TIME में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि mppsc मुख्य परीक्षा 2019 मार्च में कंडक्ट होना है और कॉपी के प्रारूप को लेकर बहुत सारे अभ्यर्थियों को यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है। देखिए, प्रॉब्लम इसलिए आ रही है क्योंकि उनकी जो प्रैक्टिस है वो सिक्स मार्क की वन पेज में है और फिफ्टीन मार्कर की जो है वो तीन पेज में, यानी तीन पेजेस में हम यहाँ पर आंसर कंप्लीट करते थे। यानी हमारी प्रैक्टिस कुछ और है और अभी कॉपी का फॉर्मेट यहाँ पर बदल दिया गया है। ठीक है, कॉपी का फॉर्मेट तो बदल दिया गया है, वो तो बहुत अच्छा कार्य किया है। बाकी उसमें जो स्पेस की यदि हम बात करते हैं तो वो बहुत कम है, क्योंकि हमारी जो प्रैक्टिस है तो वही है। यानी हम अगर सिक्स मार्क का यदि कोई प्रश्न देखेंगे तो हम डायरेक्ट वो अपनी शब्द सीमा को एकदम से कम नहीं कर पाएँगे। उसी के लिए यहाँ पर देखिए जो पीएससी की कॉपी है उसमें अभी जगह कम है, तो उसके फॉर्मेट को बदलने की यहाँ पर तैयारी हो रही है। तो आपको जल्दी ही आपका पुराना वाला फॉर्मेट मिल जाएगा। बाकी क्वेश्चन तो वैसे ही रहेंगे, यानी उसमें टाइप रहेंगे क्वेश्चन। तो ये तो हमारे लिए बहुत अच्छा है क्योंकि हमें जो क्वेश्चन पहले करना होगा वो हम पहले यहाँ पर कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर पूरी खबर क्या है, हम यहाँ पर थोड़ा सा पहले पढ़ लेते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर लिखा है कि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने राज्य सेवा की मुख्य परीक्षा के लिए उत्तर पुस्तिका का फॉर्मेट बदल दिया है। राज्य सेवा 2019 की मुख्य परीक्षा में नया फॉर्मेट लागू होगा, यानी नया फॉर्मेट अभी तो लागू कर दिया गया है, अब इसमें संशोधन करने की भी इनकी तैयारी है। उसके बाद में उम्मीदवारों की प्रैक्टिस, उम्मीदवार प्रैक्टिस कर सके इसके लिए पीएससी ने नया प्रारूप का नमूना भी जारी कर दिया है। और उम्मीदवार शिकायत कर रहे हैं कि आयोग ने प्रश्नों के उत्तर लिखने की जगह कम छोड़ी है और सौ शब्दों के लिए उत्तर को लेकर उम्मीदवार परेशानी जता रहे हैं। यानी जो थ्री मार्कर के जो हमारे प्रश्न हैं तो उसमें तो सही लाइन उन्होंने यहाँ पर दी है। अब सौ शब्दों वाले सौ शब्दों वाले उत्तरों को लेकर उम्मीदवार यहाँ पर परेशानी जता रहे हैं। नई दुनिया से बात करते हुए अब पीएससी की ओर से कहा गया है कि विद्यार्थियों की परेशानी का संज्ञान लेकर प्रारूप में आवश्यक परिवर्तन आयोग जल्द यहाँ पर निर्णय लेगा, यानी आवश्यक परिवर्तन उसमें किए जाएँगे और आयोग जल्द ही यहाँ पर निर्णय लेंगे। यानी आपको भरपूर वहाँ पर स्पेस मिलेगा, यानी आप अपने आपकी जो प्रैक्टिस है वो यहाँ पर काम में आएगी। बीते वर्षों की परीक्षाओं में पीएससी प्रश्न पत्र अलग से देता था और उत्तर पुस्तिका अलग से। इस वर्ष नए प्रारूप में प्रश्न और उत्तर पुस्तिका को एक ही प्रश्नों एक ही कर दिया गया है और परीक्षा में शामिल हो रहे सभी उम्मीदवार को एक ही कॉपी दी जाएगी। इसमें प्रश्न छपे होंगे, उसके नीचे उत्तर आपको यहाँ पर खाली स्थान में लिखना होगा। उसके बाद में प्रश्न पत्र में तीन तरह के प्रश्न होंगे, जैसे थ्री मार्कर यानी तीन अंक के अति लघुत्तरीय और फिर छः अंक के होंगे जो लघुत्तरीय होंगे और पंद्रह अंक के यहाँ पर दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होंगे जो आपका है। यानी ये देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ये भी कन्फ्यूजन था कि क्या जो ये सिलेबस है वो भी change हो चुका है क्या, यानी कि जो नए तरीके से आएगा क्या 2019 मेंस का, तो कुछ भी change नहीं हुआ। 2019 का 2019 का ही रहेगा। जो भी नया परिवर्तन हुआ है सिलेबस में तो वो 2020 वाले एग्जाम में होगा। अब देखिए यहाँ पर जो पंद्रह अंक के हो गए, अति लघुत्तरीय प्रश्न के जवाब पंद्रह से बीस शब्दों में देना है और लघुत्तरीय प्रश्नों के सौ शब्दों में यहाँ पर लिखना है, जबकि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के तीन सौ शब्दों में लिखना होंगे। पीएससी द्वारा प्रारूप प्रारूप में 20 शब्दों में उत्तर देने वाले प्रश्न के नीचे उत्तर लिखने के लिए चार लाइन की जगह है और 300 शब्दों वाले प्रश्न के लिए तीन पन्ने खाली जगह दी गई है, जिसमें पैंसठ से ज़्यादा लाइन लाइनें मिल रही है, जबकि सौ शब्दों वाले प्रश्न के उत्तर के लिए ग्यारह लाइनें ही छोड़ी गई है। उम्मीदवार ने आपत्ति जताई है। देखिए, इसी बात पर यहाँ पर आपत्ति दर्ज की है कि बीस शब्दों के लिए चार लाइन है, तीन सौ शब्द के लिए तीन पेज और पैंसठ से ज़्यादा लाइनें हैं तो सौ शब्द के लिए उत्तर के लिए एक पेज की जगह तो मिलनी चाहिए, यानी एक पेज में हमारे सौ शब्द यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। अब देखिए, जैसे कि यहाँ पर हम बात करते हैं कि आयोग देखिए क्या निर्णय लेगा या फिर क्या विचार करता है। अब यहाँ पे आयोग आयोग के ध्यान में यहाँ समस्या आ गई है, यानी इस समस्या पे वो विचार कर रहे हैं। अध्यक्ष के सामने इसका प्रस्ताव भी रख दिया गया है और चर्चा चल रही है कि उत्तर लिखने के लिए जगह बढ़ाई जाएगी। जल्द ही निर्णय लेकर नया फॉर्मेट उम्मीदवारों को प्रैक्टिस के लिए यहाँ पर जारी किया जाएगा। यानी आपका जो जो आपने जिस प्रकार से यहाँ पर तैयारी की है, सिक्स मार्कर के जिस प्रकार से आप लिखते हो, तो वो तैयारी आपकी यहाँ पर काम में आएगी। तो जो स्पेस है, यानी देखिए थ्री मार्कर में तो सही स्पेस था, उसके बाद में फिफ्टीन मार्कर वाले क्वेश्चन में भी सही था, बाकी जो सिक्स मार्कर है उसमें थोड़ा यहाँ पर जो स्पेस को लेकर यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही थी, तो वो भी आपके सोल्व होने की यहाँ पर तैयारी चल रही है। तो दोस्तों आप बिल्कुल अच्छे से तैयारी कीजिए, क्योंकि आपका मेंस अब बहुत ही पास में है। सिनोप्सिस बना के रख लीजिए और जो जो नोट्स नहीं मिल रहे हैं उन्हें भी कलेक्ट कर लीजिए, और जैसे जो जो क्वेश्चन आपको नहीं मिल रहे हैं और फिर उसके बाद में जो करंट का डाटा है उसे भी आप एक पेज में लिखते चलें, तो आप अच्छे से यहाँ पर प्रैक्टिस करें, मेंस के आंसर राइटिंग भी करते रहें, तो आपके जल्दी यहाँ पे एग्जाम होगा। इसलिए आपको 2020 पे ध्यान नहीं देना है, अभी 2019 मेंस पे ही ध्यान देना है, जो भी 2019 मेंस यहाँ पर दे रहे हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, और फिर यदि कोई MPPSC से रिलेटेड कुछ नई अपडेट आती है तो हम आपको यहाँ पर बता देंगे।